नमस्कार मित्रों, पुनः हाजिर हैं आप ही के लोकप्रिय चैनल Om Astro Vastu में। पानी, जल, जल ही जीवन है, बिल्कुल सही कहा गया है। बड़ी कोठी बना ली, मकान बना लिया, रहने आए, देखा फल फूल नहीं रहा, बच्चों की शादी नहीं हो रही, भाग्य के दरवाजे बंद हो गए, बहुत सारी बातें होती हैं, लेकिन ये एक मुख्य बात बता रहा हूँ। पानी की दिशा यानी गलत पानी की दिशा अगर आपके घर में है, क्या दिशाएं होती हैं वो मैं बताता हूं और उसके कुछ उपाय भी बताने की कोशिश करेंगे। पहला होता है बोरवेल। आजकल क्या होता है, बोरवेल लगवा लेते हैं लोग, पानी का स्रोत, अंडरग्राउंड टैंक, कुआं भी हो सकता है, हैंडपंप हो सकता है। ये सारे पानी के इनकमिंग स्रोत हैं, यानी आने वाली चीज़ें, पानी कैसे आना है, घर में प्रवेश करेगा। तो इसकी सबसे उत्तम दिशा होती है नॉर्थ ईस्ट, ईशान कोण बोलते हैं। ये जल स्रोत का सबसे इंपॉर्टेंट मैटर होता है, एरिया होता है। इस जगह अगर आपने बोरवेल, अंडरग्राउंड वाटर टैंक या निकासी, जो घर का पानी होता है या जो वर्षा से पानी आ रहा है उसकी निकासी भी अगर नॉर्थ ईस्ट से करेंगे तो अति उत्तम रहेगा। परिवार में धन की वृद्धि, यश की वृद्धि, ऐश्वर्य की वृद्धि, हर तरह के सुख समृद्धि के साधन बन जाते हैं। और यही चीज़ अगर आपने दक्षिण पश्चिम, साउथ वेस्ट की दिशा में लगा ली, जिसको अग्निकोण बोलते हैं, तो रोग, मृत्यु का भय, जॉब की हानि, यानी हर तरह की परेशानी, और घर का जो मुखिया है हमेशा बीमार रहेगा। ये दक्षिण में अगर रख लिया तो भी दिक्कत रहेगी। ये पानी का अंडरग्राउंड स्रोत दक्षिण में अगर है तो स्त्री हानि होगी, निराशा, धन की हानि, बहुत सारी परेशानियां हैं। पश्चिम में अगर रखना चाहें तो रख सकते हैं, बट अंडरग्राउंड टैंक मत बनवाइए वहाँ। हैंडपंप वगैरह अगर बनता है तो ले लें, लेकिन अंडरग्राउंड टैंक नहीं होना चाहिए वहाँ। उत्तर की दिशा भी उत्तम होती है क्योंकि इसके स्वामी चंद्रमा स्वयं होते हैं। और दूसरा पानी का एक और हमारे पास एंट्री पॉइंट होता है। इस पानी को हम अपने टॉप की फ्लोर पे पहुंचाते हैं, पानी की टंकी यानी ओवरहेड टैंक बना के। इसकी दिशा क्या होगी? अब जैसे नॉर्थ ईस्ट की दिशा बन गई अंडरग्राउंड पानी की, अब हम सोचें कि पानी की दिशा है तो हम नॉर्थ ईस्ट में पानी की टंकी रख ली, तो समझ लीजिए धन की हानि, शादी की रुकावट, विवाह में प्रॉब्लम, जॉब की हानि, रोजगार में दिक्कत, रिश्ते ही नहीं आएंगे। इसलिए यहाँ नहीं होना चाहिए। पश्चिम की दिशा भी उत्तम मानी जाती है, रख सकते हैं, लेकिन जो बेस्ट दिशा है वो बता रहा हूँ। सबसे उत्तम दिशा होती है दक्षिण पश्चिम। दक्षिण की दिशा मंगल, पश्चिम की दिशा शनि की। इस दिशा को घर की सबसे भारी दिशा बनाना जरूरी है।
और उसके लिए हमें यहाँ पे अंडरग्राउंड ओवरहेड टैंक लगा सकते हैं। सफ़ेद रंग का टैंक लगाइए, ये विशेष रूप से कह रहा हूँ। इससे क्या होगा, धन की वृद्धि, रोजगार की वृद्धि, व्यापार की वृद्धि, ऐश्वर्य की वृद्धि, और जो घर का मुखिया है सही निर्णय लेगा। सेप्टिक टैंक एक ये भी होता है निकासी का तरीका। ज़्यादातर हिंदुस्तान के मकानों में सरकारी जो सीवेज सिस्टम नहीं है तो सेप्टिक टैंक बनाया जाता है मल की निवासी निकासी के लिए, जो टॉयलेट वगैरह होते हैं। अब ये अगर हमने नॉर्थ ईस्ट में बना दिया भगवान की दिशा में, समझ लीजिए अपने हाथों से अपने भाग्य का दरवाज़ा बंद कर दिया, यानी अपने कर्मों को खराब करने का आपने पहला ही उपाय बना लिया। साउथ वेस्ट अगर बना लिया, किसकी दिशा है? अग्नि की दिशा है। और यहाँ पे हमने मल इकट्ठा कर लिया और निकासी भी वहीं से हो रही है, तो क्या कर लिया आपने? अपने ऊपर कर्जे का बोझ चढ़ा लिया। हमेशा कर्ज में दबे रहोगे, बीमार रहोगे और कभी भी सुख नहीं मिल पाएगा। पत्नी भी बीमार रहेगी। उत्तम दिशा क्या होती है? पश्चिम की दिशा। एक ही दिशा है, इसके अलावा कोई मैं बोलता ही नहीं हूँ। पश्चिम की दिशा में ही जाती हुई दिशा है, शनि की है, तो यहाँ पे बनाया जा सकता है। नॉर्थ ईस्ट में है तो बहुत बड़ा नुकसान है, धन की हानि के साथ साथ कोई पुलिस केस भी हो जाता है। अब उपाय जानने की इच्छा होगी। सेप्टिक टैंक अगर आपका बना हुआ है गलत दिशा में, तो एक तो उसको ज़मीन के लेवल पे ले आओ, उस लेवल पे लाके उस जगह को लाल रंग की टाइल से बंद कर दो। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, लाल रंग की टाइल होनी चाहिए। पानी की टंकी अगर गलत दिशा में रख ली, रख लिया आपने तो वो सफ़ेद रंग की बनाइए। ये सबसे दूसरी बात बता रहा हूँ। अंडरग्राउंड टैंक आपने गलत बना रखा है तो इसका तो इलाज बहुत मुश्किल से होता है, इसको तो हटाना ही पड़ेगा। ये मुख्य बातें होती हैं। दोस्तों, इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे को एक ही हम निवेदन कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।